शलोम, प्रभु यीशु मसीह के नाम की स्तुति हो। हम आपका स्वागत करते हैं इस सुसमाचार के कार्यक्रम में जिसका संदेश है चुनाव आपका है। हमारी कलीसिया Shalom International Fellowship के पासबान रेवरेंड डॉक्टर पॉल सेने आज हमारे साथ प्रभु यीशु मसीह के जीवत वचन को बांटेंगे। हम आशा करते हैं परमेश्वर का जीवत वचन आज आपको छुएगा और प्रभु के करीब लेकर आएगा। आए हम मिलकर परमेश्वर के वचन को सुने और आशीषित पाए।
Deuteronomy 8 18.
व्यवस्था विवरण आठ का अठारह।
Thou shalt remember the Lord thy God. Remember the Lord your God. How?
परंतु तू अपने परमेश्वर यहोवा को स्मरण रखना। कैसे स्मरण रखेंगे अपने परमेश्वर को?
How? In everything that you do, remember the Lord.
सारे कामों में जो आप करते हो उस परमेश्वर का स्मरण करो।
Everything I do, I do unto the Lord.
मैं जो कुछ करता हूँ वह परमेश्वर के लिए करता हूँ।
Everything, how, how, how I can remember the Lord? Unless I have fellowship with Him.
सारे कामों में उसका स्मरण कैसे करूँगा यदि मैं उसके साथ संगति न करूँ?
Unless I have the Word of God with me every day, morning and evening.
यदि परमेश्वर का वचन मेरे अंदर ना हो, सुबह और शाम मैं उस पर मनन ना करूँ।
If I do not have, how can I remember the Lord?
यदि मैं ऐसा नहीं करता हूँ तो मैं कैसे परमेश्वर का स्मरण कर सकता हूँ?
If I don't memorize the scripture, how can I remember the Lord?
यदि मैं वचन को कंठस्थ ना करूँ तो परमेश्वर का स्मरण कैसे कर सकता हूँ?
When I'm among my friends, all the people of the world, in my business place, in my working place, how can I remember the Lord if the word of the Lord is not in me?
जब मैं अपने मित्रों के मध्य में हूँ, कार्यस्थल में हूँ, सारे लोगों के बीच में हूँ, तो जब वचन मेरे अंदर नहीं रहेगा तो परमेश्वर का स्मरण कैसे करूँगा?
And once you remember the Lord, you will remember He that giveth you to have wealth, power to have wealth.
उस परमेश्वर यहोवा का हमें स्मरण रखना है जो हमको संपत्ति प्राप्त करने के लिए सामर्थ्य देता है, इसलिए हमको उसका स्मरण करना है।
Don't let the wealth overtake God. A little bit of wealth overtake God, and you think you are so high up there.
जब हम धनवान हो जाते हैं, वो धन से बढ़ करके हमें परमेश्वर को समझना है, हमें घमंडी नहीं हो जाना है।
I tell you, some of you are going to be broken, man, if you don't change.
यदि आप में से कुछ लोग नहीं बदलोगे तो आप कंगाल बन जाओगे। मैं तो सच कहता हूँ, ऐसा ही होगा आपके साथ में।
You're not open. Problematic.
आप खुले मन के नहीं हो, यही समस्या है।
Why am I speaking like that? Because some of you in this room still didn't repent. You hiding certain things. You thought you are okay. I'm telling you, not okay.
इस कमरे में कुछ लोग गुप्त रूप से कई काम को करते हैं। वे सोचते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन मैं कहता हूँ कि सब ठीक नहीं है।
Those who are watching, they also know who are they.
जो लोग इस कार्यक्रम को देख रहे हैं वे भी जानते हैं कि वे लोग कौन हैं और वे कैसे हैं।
You better get right, man.
आप सुधर जाओ, बेहतर यही है।
And I'm telling you, God wants to bless you.
मैं कहता हूँ कि परमेश्वर आपको आश्रित करना चाहता है।
You think God is blind?
आप सोचते हैं कि परमेश्वर अंधा है?
Or you are like the Hebrew people, or God doesn't see us do this.
आप लोग उस इब्रानी लोगों के समान हैं जो सोचते हैं कि परमेश्वर हमको नहीं देख रहा है।
Go to Second Chronicles chapter 16, verse 9.
दूसरे इतिहास में अध्याय 16 वचन 9 में जाएँगे।
For the eyes of the Lord runs to and fro throughout the whole earth, to show himself strong in the behalf of them whose heart is perfect towards him.
देख, यहोवा की दृष्टि सारी पृथ्वी पर इसलिए फिरती रहती है कि जिनका मन उसकी ओर निष्कपट रहता है उनकी सहायता में वह अपनी सामर्थ्य दिखाए।
Perfect heart or a loyal heart.
सिद्ध हृदय या फिर निष्कपट हृदय,
Oh, on behalf of you, he, he watches over you.
वह आपकी रखवाली करता है, उसका निगाह, उसकी आँखें आप पर लगी हैं।
He's strong for you.
वह आपके लिए बलवंत है।
Proverbs 10:22.
नीति वचन 10 का 22।
That I gave you the scripture that's now the blessing of the Lord. It maketh rich all he added no sorrow with it.
धन यहोवा की आशीष ही से मिलता है और वह उसके साथ दुख नहीं मिलाता।
So when you have blessing that bring sadness or sorrow,
जब आपके पास आशीष है वह आपको दुख नहीं लेकर आएगा।
you know that's not from God.
यह परमेश्वर की ओर से नहीं है।
You have all the blessing, but brokenness, uh, broken up relationship or problem, fighting every time, arguing about money, arguing about this, arguing about that. What blessing is that?
लड़ाई झगड़े, धन के बारे में, रुपए पैसों के बारे में लड़ता झगड़ता रहना, वाद विवाद करना, यह सब कोई आशीष नहीं है।
That's not God blessing.
यह परमेश्वर का आशीष नहीं है।
Bible tells us the blessing of the Lord,
बाइबल हमें बताती है, यहोवा की आशीष
it makes maketh rich and, and adds no sorrow to it.
यह हमको धनी बनाता है और उसके साथ दुख को नहीं जोड़ता।
So remember that there's a distinction between God's blessing and the world's blessing.
याद रखिए, संसार के आशीष और परमेश्वर के आशीष में अंतर है।
Philippians 4:19.
फिलिप्पियों चार का उन्नीस।
But my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus.
मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार जो महिमा सहित मसीह यीशु में है, तुम्हारी हर एक घटी को पूरी करेगा।
All around the world, when God created the world, everything was sufficient.
जब परमेश्वर ने संसार की सृष्टि की तो सब कुछ पर्याप्त था, सब कुछ काफी था।
He said, be fruitful and multiply.
उसने कहा, फलवंत हो जाओ और बढ़ते जाओ।
Today the earth, today the earth is filled with 7 billion people.
आज संसार में 700 करोड़ लोग रहते हैं।
And with 7 billion people, the earth is still sufficient to feed everyone.
इतने सारे लोग के रहने पर भी इस पृथ्वी में जो कुछ भी है वह उनके लिए पर्याप्त दिखता है।
You see, my God shall supply all your needs. Every person, believer, unbeliever, He will supply their basic needs.
मेरा परमेश्वर भी अपने उस धन के अनुसार हर एक की आवश्यकता पूरा करता है, भले वो विश्वासी हो अविश्वासी हो, हर एक की आवश्यकता पूरी करता है।
Did He write there only for believers?
क्या उसमें लिखा है कि केवल विश्वासी का?
He said, according to His riches in glory by Christ Jesus, everybody will be fed.
उसके धन के अनुसार जो महिमा सहित यीशु के द्वारा है, हर एक की आवश्यकता पूरी की जाएगी।
Doing a righteous cause, go to mission, come and see, come and do.
हम धार्मिक काम तो करते हैं, आप यदि चाहते हैं हमारे साथ आकर देख सकते हैं।
Don't sit down and open your mouth and talk rubbish and curse will come upon you.
बैठ करके बेकार की बातें ना करें तो आपके ऊपर श्राप आ जाएगा।
And you don't know why you have been cursed.
आप सोचते हैं कि क्यों मैं श्रापित हूं।
God, I pay my tithes, I give offering. This is not the right church. That means
कहते हैं परमेश्वर मैंने जो है दान दिया है, दशमांश दिया है, फिर भी मैंने आशीष नहीं पाई है।
you have spoken things in your heart.
आपने अपने हृदय में बेकार की बातें की हैं।
Grace can go so far.
अनुग्रह यह सब कुछ सहता रहता है।
God has a covenant determination to prosper us.
परमेश्वर ने वाचा की है कि वह हमको समृद्ध बनाएगा।
Your job is to believe it.
आपका काम है कि आप उस पर विश्वास करें।
And not only believe it, also receive it.
केवल विश्वास ही नहीं करें, लेकिन उसे स्वीकार भी करें।
But don't believe it and receive it just for the sake of believing and receiving, and then you don't listen to God, yeah?
केवल विश्वास करके प्राप्त कर लेंगे और उसके बाद परमेश्वर की आवाज को नहीं सुनते।
True prosperity
सच्ची समृद्धि
is the ability
वह ऐसी क्षमता है
to use God's power
जो परमेश्वर के सामर्थ्य का
to meet the needs of mankind.
उपयोग करता है और मानव जाति की आवश्यकताओं को पूरा करता है।
It's not always money, yeah?
हमेशा रुपए पर नजर ना रखें।
In every realm of life,
जीवन के हर क्षेत्र में,
there is the spirit,
मतलब कि आत्मा वही प्राण है
that is the soul, that is the body,
और शरीर,
that's financially
आर्थिक परिस्थिति
and also emotionally.
और भावुक रूप से भी।
That is why you need to hear God speak to you.
इसलिए आपको सुनना चाहिए परमेश्वर की आवाज को।
So when you minister,
और जब आप सेवकाई करते हो तो हमेशा वो रुपए ही नहीं है।
it's not always money. There is a way out God gives you for that person.
परमेश्वर यदि देता है किसी व्यक्ति को देने के लिए तो उसे दे दें।
Maybe you give the first food and then you teach them how to get the rest food.
आप पहली उपज को उसको देंगे और उसको सिखाएँगे कि कैसे वो भी अपनी कमाई को कर सकता है,
Why? Because we are not subjected to the times, these conditions.
क्योंकि हम लोग जो परिस्थिति है उसके अनुसार चलते नहीं हैं, समय के अनुसार नहीं चलते।
You understand? The times and the condition of this place.
हर एक स्थान की परिस्थिति के अनुसार हम नहीं चलते
And we do not live under the dominion
और उसके अधिकार के नीचे हम अपना जीवन नहीं बिताते।
or rule or control
उसके नियंत्रण के नीचे
or influence of whichever way the economy
या फिर उसके प्रभाव या फिर जो आर्थिक परिस्थिति है,
and the world system is going at the moment.
आज का संसार जिस रफ्तार से चल रहा है,
You understand? We are not subjected to the times or the condition of the economic world system of today.
आज के संसार की जो आर्थिक परिस्थिति है उसके अनुसार हमें भी अपना जीवन बिताना चाहिए।
You understand what I just said? You can say yes, but you are living in the world system.
इस संसार में जो सिस्टम है उसी सिस्टम के नीचे आप लोग जी रहे हो।
Who walk with God
सबसे पहला जो परमेश्वर के साथ चलता है,
must have a righteous cause also.
आपका कारण भी धार्मिक कारण होना चाहिए।
It's not that you cannot,
ऐसा नहीं कि आप नहीं कर सकते,
but you must walk with the righteous cause of God.
लेकिन आपको परमेश्वर के लिए जीवन बिताना चाहिए।
You must ask God first, everything.
सब बातों के लिए परमेश्वर से पूछताछ करो।
If you don't ask God, how can God protect you?
यदि नहीं मांगोगे तो परमेश्वर आपकी सुरक्षा नहीं करेगा।
So people of the world, they live their life based on circumstances. They work, their life is based on circumstances.
संसार में जो लोग हैं उनका जो जीवन है परिस्थितियों के आधार पर है। परिस्थितियों के अनुसार ही वे जीवन बिताते हैं।
They sacrifice so much and they cannot see.
वे बहुत त्याग करते हैं लेकिन उसका कोई प्रतिफल नहीं देख पाते।
Who is the creator of time?
समय को किसने बनाया है?
God.
परमेश्वर ने।
So God managed time, yeah?
सारा समय परमेश्वर के नियंत्रण में है।
So God have all the time in the world.
संसार का सारा समय परमेश्वर के हाथ में है।
He stopped the sun, Joshua fight, he start the sun again, move on again.
यहोशू अध्याय पांच में देखते हैं परमेश्वर ने सूर्य को रोक दिया, उसके बाद फिर उसको आज्ञा दिया कि वो पहले जैसा काम करे।
But you manage time.
लेकिन आप समय को नियंत्रण में रख सकते हो।
Time control you.
समय आपको अपने वश में नहीं करेगा।
You should be controller of time.
आपको समय को अपने नियंत्रण में रखना है।
That's why you got to pray that God's timing will come and bring you in line and the time will be managed.
इसलिए आपको प्रार्थना करना है कि परमेश्वर का समय आए और उस समय को आप अपने नियंत्रण में कर सको।
Times are subjected to the authority of the word.
समय जो है परमेश्वर के वचन के अधिकार के नीचे है।
The blood
लहू
and the name of Jesus
और यीशु का नाम
acted upon the believer.
एक विश्वासी के ऊपर दिया गया है।
So when I'm engaged with God, I'm activating God's timing in me
जब मैं परमेश्वर के साथ जुड़ता हूं तो परमेश्वर का समय मेरे अंदर, मेरे जीवन में क्रियाशील हो जाता है।
and going according to what God wants.
जो परमेश्वर चाहता है उसके अनुसार मैं आगे बढ़ता हूं।
Hallelujah.
The times are subjected to us now.
समय हमारे नियंत्रण में किया गया है।
Why?
क्यों?
Because we are subjected to and governed by another economy
क्योंकि हम लोग उस परमेश्वर के राज्य के नीचे आ गए हैं।
and another system, which is the system of the kingdom of God.
ये दूसरा एक तरीका है, वो परमेश्वर के राज्य का तरीका है।
Wow. That's too much for me, man, Pastor.
ये मेरे लिए बहुत ज्यादा है सोचते हैं।
That is why, you know, the Jewish people
इसलिए जो यहूदी लोग थे,
from age 0 or let's say age 0 to 12,
इन यहूदियों के बारे में हमें देखना होगा,
what they learn?
वे क्या सीखे।
The five books, the first five books of the Bible.
बाइबल का पहला पांच पुस्तक।
What you give your children to watch.
अपने बच्चों को आप क्या दिखाते हो?
Latest five games that you can give.
सबसे नवीन गेम्स देते हैं बच्चों को सीखने के लिए। आजकल के बच्चे तो वही सीखते हैं।
Their own activities.
उनकी खुद की क्रियाएं हैं, वो अपने से अपने खेल में मस्त हैं।
And then you expect them to become so powerful. How can? You know, for them to walk, operate in the kingdom of God, they really need that five books.
यदि ये बच्चे परमेश्वर के राज्य में सामर्थी बने तो उनको उन पांच पुस्तकों के ज्ञान की आवश्यकता जरूरी है। जब वे उन पुस्तकों को पढ़ेंगे, जानेंगे, तभी तो जीवन में आगे बढ़ेंगे।
We are subject to and governed by another economy, another system, the kingdom of the world, the kingdom of God, sorry.
हम लोग दूसरे उस सरकार के द्वारा शासन किए गए हैं,
So we need to have that word in us so that we can operate, no, we know how to operate in this world.
इसलिए हमारे अंदर परमेश्वर का वचन होना चाहिए, तभी हम जान जाएंगे कि संसार में हमें कैसे काम करना है।
I give you three scriptures and I stop because I think you have enough already.
मैं आपको तीन वचन दूंगा और यहीं पर हम रुक जाएंगे।
You can go home and read it, and then I just read the main point only. Yeah? Psalms 27 verse 1 to 6.
भजन संहिता 27 वचन 1 से लेकर के 6।
In the times of trouble,
विपत्ति के दिन,
he shall hide me in his pavilion.
क्योंकि वह तो मुझे विपत्ति के दिन में अपने मंडप में छिपा रखेगा, अपने तंबू के गुप्त स्थान में वह मुझे छिपा लेगा और चट्टान पर चढ़ाएगा।
And Psalms 31 verse 14 and 15.
भजन संहिता 31 वचन 14 और 15।
You got to get serious with God.
आपको परमेश्वर के साथ सही संबंध रखना है।
Everything you do must be serious with God.
जो कुछ आप करते हो वह ठीक ठाक हो। परमेश्वर के साथ सही रिश्ता रखो।
My times are in your hands.
मेरे दिन आपके हाथ में हैं।
Means I'm not controlled by the situation,
परिस्थिति के द्वारा मैं नियंत्रित नहीं किया जाता,
but the Lord will help me control the situation.
लेकिन यहोवा मेरी मदद करेगा ताकि मैं परिस्थिति पर नियंत्रण करूँ।
So when you walk with God, you got to honor God.
जब आप परमेश्वर के साथ चलते हो तो आप उसका आदर करते हो।
I know you you think maybe, but you know, this is like a fairy tale.
आप सोचते होंगे कि ये तो कोई कहानी के समान हमको लग रहा है।
We are living in this world. How can we not walk in this world system?
जब इस संसार में हम जी रहे हैं तो इस संसार के नियम के अनुसार हम कैसे ना चल सकें।
You see, that's why your belief system is out.
इसलिए आपका जो विश्वास है वह ठंडा पड़ जाता है।
You need to get your lives corrected
आपको अपना जीवन सुधारना होगा।
and allow God's belief system to function in this world, and you see the blessings of God.
जब परमेश्वर का जो नियम है, सिद्धांत है, उसका आप उपयोग करोगे, उसके अनुसार चलोगे तो आशीष पाओगे।
You must not have two different scales of weight.
दो किस्म के तराजू ना रखें।
That is an abomination to the Lord.
यह परमेश्वर के लिए घृणा काम है।
You must have one scale of weight,
हमारे पास एक ही तराजू होना चाहिए,
one judgment,
एक ही न्याय हो।
and that must be the ways of the Lord.
परमेश्वर के मार्ग में चलें।
Whatever you do,
जो कुछ भी आप करते हैं,
shame is the flesh.
आपके शरीर को वह बचाता है।
Get over with it as fast as possible
बड़ी जल्दी हम बूढ़े हो जाते हैं
so that there is no more shame anymore.
और कभी शर्मिंदित ना हो।
Humble yourself and the shame will be exposed.
परमेश्वर के सम्मुख नम्र करो तो सारी लज्जा दूर हो जाएगी।
And once it's exposed, what shame is there anymore?
जब सारी लज्जा दूर हो जाएगी तो यह कितनी अच्छी बात होगी।
The blood of Jesus is there.
यीशु मसीह का लहू है।
Because He wants you to prosper.
वह चाहता है कि आप समृद्ध हो जाएं,
That's why He created you
इसीलिए उसने आपको बनाया है
to live and multiply,
बहुत ही आगे बढ़ने के लिए,
to glorify His name, to testify of His goodness.
उसके नाम की महिमा करने, उसकी गवाही देने।
What else?
और क्या,
Until you go to heaven and worship Him.
जब आप स्वर्ग जाओगे उसकी आराधना करोगे।
This is the testing ground.
यह हमारे परीक्षा के दिन है।
You're faithful down here,
हम यहाँ विश्वास योग्य बने रहें।
He will receive you up there.
वहाँ स्वर्ग में आपका स्वीकार करेगा।
But if you cannot handle earthly riches,
यहाँ पृथ्वी के धन को आप सही तरीके से उपयोग ना करोगे
how can He trust you with heavenly riches?
तो स्वर्ग के धन आपको वो कैसे देगा?
क्या तो अद्भुत परमेश्वर का वचन है। हम विश्वास करते हैं कि पवित्र आत्मा के द्वारा आपको वचन स्पष्ट रीति से समझ आया होगा। एंड अगर आप इस सेविकिया से आशीषित हुए हैं और आप आशीष का कारण बनना चाहते हैं तो कृपया आपका दान अर्पण को इस अकाउंट पर जो स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है उस पर भेज सकते हैं। यदि आपके पास परमेश्वर का वचन को सुनने के बाद एक गवाही है या टिप्पणी है तो कृपया हमें ईमेल भेजिए। यदि आपको कोई भी प्रार्थना विषय है तो कांटेक्ट नंबर पर हमें संपर्क जरूर करिए। अगले सप्ताह इस सुसमाचार के कार्यक्रम चुनाव आपका है देखना न भूलिए। हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर यीशु मसीह के अनुग्रह हम सब पर बनी रहे। आमीन।